मोदी से टकराने का अंजाम क्या होता है, आज मैं एक उदाहरण के साथ आपको दिखाऊंगा। वैसे तो दोस्तों, सही नीयत के साथ कोई भी शख्स परिश्रम की पराकाष्ठा करता है तो भाग्य उसके साथ खुद ब खुद खड़ा हो जाता है, किस्मत उसके साथ हो जाती है। लेकिन अगर बात Narendra Modi की हो तो बात तो कुछ और ही होगी। सारे ग्रह नक्षत्र उनके अनुकूल हो जाते हैं। हो सकता है दोस्तों आपको यह बात अजीब सी लगे, लेकिन आज मैं आपको एक उदाहरण के जरिए यही बात दिखाऊंगा। आपको शायद आपने देखा हो दोस्तों या ना देखा हो, लेकिन सोशल मीडिया में जहां भी देखिए Afghanistan में जश्न का माहौल है। गली चौक चौराहों हर जगह दोस्तों बॉलीवुड के गानों पर लोग झूम रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं। अब मैं इसमें इस जो बॉलीवुड के गाने वो तो सुना नहीं सकता, ये तो कॉपीराइट का मामला है। लेकिन यकीन मानिए, एक तरफ जहां सड़कों पर आम लोग जश्न मना रहे हैं, तो वहीं Taliban की सेना भी जश्न मना रही है और कहीं-कहीं ये जश्न तो ए के फोर्टी सेवन के साथ मना रहे हैं। अब Taliban के लड़ाके हैं तो वो कैसा मनाएंगे ये तो आप समझ लीजिए। लेकिन जानते हैं, ये जो Afghanistan को खुशी मिली है ना, ये भारत ने दी है। और जो भारत की परंपरा है ना, प्रधानमंत्री मोदी की जो सोच है वसुधैव कुटुंबकम की, उसी अवधारणा के तहत Afghanistan को ये जश्न मनाने का मौका मिला है। लेकिन एक तरफ अगर भारत ये कर रहा है तो दूसरी तरफ जो भारत की तरफ बुरी नीयत के साथ देखता है उसे जवाब देना भी आता है। तो जो मैं कहानी आपको बताऊंगा या दिखाऊंगा दोस्तों, उसमें प्रधानमंत्री मोदी का एक बयान सुनना जरूरी है जो दशहरे के दिन उन्होंने दिया था। बहुत छोटा हिस्सा, तभी आपको पूरी कहानी समझ में आएगी। सुन लीजिए।
हम गीता का ज्ञान भी जानते हैं और आईएनएस विक्रांत और तेजस का निर्माण भी जानते हैं। हम श्री राम की मर्यादा भी जानते हैं और अपनी सीमाओं की रक्षा करना भी जानते हैं। हम शक्ति पूजा का संकल्प भी जानते हैं और कोरोना में सर्वे संतु निरामया ये मंत्र भी जी करके दिखाते हैं।
जो आपने सुना ना दोस्तों, इस बयान में एक गहरा राज छिपा है और परिश्रम के साथ जब भाग्य मिल जाए तो होता क्या है, आज मैं इसी को डिकोड करूंगा।
साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल। वैसे तो वर्ल्ड कप की खुमारी हर तरफ है, जो टीम जीतती है जीतती है, सब जश्न मनाती है, लेकिन अफगानिस्तान की एक जीत कमाल की है, अद्भुत है, हर तरफ जश्न मन रहा है। अफगानिस्तान ने पहले भी जीत हासिल की, लेकिन ऐसा जश्न तो कभी नहीं देखा। अब देखिए ना, अफगानिस्तान की नेशनल क्रिकेट टीम भारत में जो जश्न मना रही है बस के भीतर, और वो भी लुंगी डांस। गाना तो सुना नहीं सकता, आपको बताया कि कॉपीराइट का मामला है, लेकिन तस्वीर बड़े ध्यान से देख लीजिए। जानते हैं अफगानिस्तान की ये जो खुशी है ना, कोई मामूली खुशी नहीं है। अफगानिस्तान ऐसी खुशी मना रहा है मानो उसने वर्ल्ड कप का फाइनल जीत लिया हो, जबकि फाइनल में अभी बहुत देरी है, एक ही मैच जीता है, लेकिन जश्न तो ऐसा मन रहा है। और हो भी क्यों ना। अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा हो, क्योंकि अफगानिस्तान की टीम ने पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को आठ विकेट से हरा दिया। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को, यह ऐतिहासिक जीत है। और जान लीजिए दोस्तों, अफगानिस्तान किसी भी कीमत पर पाकिस्तान से यह मैच अफगानिस्तान की टीम जीतना चाहती थी, और मैच की जीत ने दोस्तों जो अफगानिस्तान में दर्द और पीड़ा और मातम पसरा हुआ है पिछले कई वर्षों से, वो सब का सब कुछ पल के लिए दूर हो गया, खत्म हो गया, जो कि अफगानिस्तान के लोग Taliban और पाकिस्तान के बीच पीस रहे हैं, वो उस दर्द को वो भूल गए कुछ पल के लिए। आप देखिए काबुल की सड़कों पर लोगों की खुशी सबको आश्चर्य कर रही थी। पूरी दुनिया के लिए ये बहुत बड़ी खबर थी। जानते हैं दोस्तों, अफगानिस्तान की पाकिस्तान पर यह जीत जिस तरह से अफगानिस्तान में खुशी पैदा कर गई, उससे एक बात पता चलती है। और जानते हैं क्या पता चलती है कि अफगानिस्तान के लोगों के दिल में पाकिस्तान के प्रति किस प्रकार का प्रेम है, उनकी सोच क्या है, वो किस प्रकार से पाकिस्तान के लोगों को लेते हैं। और ये जो भावना, जिस भावना की बात कर रहा हूं ना मैं, वो भावना तब और पता चल जाती है जब अफगानिस्तान टीम के खिलाड़ी इब्राहिम जारदान ने प्लेयर ऑफ द मैच का जब अवार्ड जीता, उसे लेने के बाद उस अवार्ड को अफगानिस्तान के उन लाखों लोगों को समर्पित कर दिया जिन्हें पाकिस्तान जबरदस्ती पाकिस्तान से बाहर निकाल रहा है। और अफगानिस्तान के खिलाड़ी ने दोस्तों जब अपने अवार्ड को इन्हीं शरणार्थियों को समर्पित कर दिया, तो पाकिस्तान को बहुत बुरा लगा। देखिए, वैसे तो बुरा लगना ही था, लेकिन पाकिस्तान को बहुत ही ज्यादा बुरा लगा। क्यों लगा? क्योंकि ये काम अफगानिस्तान की टीम कर रही है और भारत के भीतर कर रही है। लेकिन पाकिस्तान क्या करे, उसे अपनी बेइज्जती बर्दाश्त करने के अलावा कोई चारा भी नहीं है। और पाकिस्तान के लिए तो सही मायने में कहूं, ये जिस तरीके से हुआ ना दोस्तों, एक तो हार अफगानिस्तान से और ऊपर से उन अफगानियों को समर्पित किया, ये बेसिकली चुल्लू भर पानी में डूब मरने जैसा है, अगर मैं सही बात कहूं। क्योंकि याद कीजिए, पाकिस्तान ने अभी श्रीलंका को हराया और इसके खिलाड़ी रिजवान ने अपनी सेंचुरी को, जो जीत में बहुत बड़ी भूमिका निभाई जिस सेंचुरी ने, उसे गाजा के लोगों को समर्पित कर दिया। और जानते हैं, ये जो समर्पित किया ना गाजा के लोगों को अपनी सेंचुरी, विवाद तो हुआ ही, लेकिन वो खिलाड़ी, वो पाकिस्तान करना क्या चाहता था? दरअसल पाकिस्तान इसके जरिए प्रधानमंत्री मोदी को, भारत को बेइज्जत करना चाहता था। वो चाहता था कि किस प्रकार से भारत के खिलाफ नफरत का इजहार किया जा सके और भारत के भीतर ही मोदी के विरोध का तरीका ढूंढ रहे थे। लेकिन कहते हैं ना दोस्तों, जैसी आपकी नियत होती है वैसी तो नियति भी बन जाती है ना, जैसा आप सोचेंगे वैसा ही तो होगा ना। पाकिस्तान ने भारत की बेइज्जती करने की कोशिश की और नियति ने उनकी बेइज्जती अफगानिस्तान के हाथों ही करवा दी, और वो भी उस टीम से। अब अफगानिस्तान के बारे में भी आप समझ लीजिए कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ पड़ोसी हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान, बल्कि अफगानिस्तान की टीम वो टीम है दोस्तों जिसे भारत ने देश के अंदर ही सुविधा देकर पिछले तीन चार सालों में उसे ट्रेनिंग देकर एक दमदार टीम बना दिया है। तो कायदे से अगर देखिए तो अफगानिस्तान की टीम भारत की खड़ी की हुई टीम है, भारत में ही ट्रेनिंग हुई है, भारत में ही रहकर ये सब कुछ कर रहे हैं। भारत ने अफगानिस्तान की टीम को हर प्रकार की सुविधा और मदद दी, वो भी तब जब अफगानिस्तान अपने बुरे दौर से गुजर रहा था। और ये भी आपको याद होना चाहिए दोस्तों कि अफगानिस्तान से जब अमेरिका की सेना जा रही थी और Taliban पाकिस्तान की मदद से अफगानिस्तान की सत्ता पर बैठ रहा था, तब की बात बता रहा हूं। और ये महज सिर्फ दो साल पुरानी बात है, 2021 की बात है। और पाकिस्तान की सरकार और उसके मंत्री आज से दो साल पहले ये कह रहे थे कि Taliban की सरकार का अफगानिस्तान में बनने का मतलब है कि इससे बड़ी बेइज्जती भारत की हो ही नहीं सकती। वो चिढ़ता था जब भारत की सरकार अफगानिस्तान की मदद करती थी ना, तो पाकिस्तान चिढ़ता था। फिर जब सत्ता बदलने में वो लगा रहा तो उसे लगा कि इससे भारत की बेइज्जती होगी, क्योंकि भारत ने ही वहां के, वहां की संसद बनाकर दिया, बड़ी सारी सुविधाएं दी है दोस्तों, बहुत मदद किया है। तो पाकिस्तान को लग रहा था कि Taliban के आने से ये सारी चीजें खत्म हो जाएगी, और सिर्फ भारत के लिए नहीं बल्कि अमेरिका समेत सभी मित्र देशों की बेइज्जती बताया जा रहा था। ह्यूमिलिएशन, ये कहानी है। जानते हैं दोस्तों, जब ये अफगानिस्तान में सारी चीजें हो रही थी ना, तो पूरा लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम एक बंधे बधाए सांचे में, ढांचे में विश्लेषण करता था। पाकिस्तान तो चहक रहा था, पाकिस्तान की खुशी तो देखने लायक थी, क्योंकि उसे लग रहा था कि Taliban शासन के आते ही भारत के लिए बुरे दिन शुरू हो जाएंगे। और ये जो इकोसिस्टम है ना, यहां तक कह रहा था कि भारत ने जिस तरीके से अफगानिस्तान की जनता के साथ खड़ा होने का प्रयास किया, उससे भारत को कुछ हासिल होने वाला नहीं है। ये इकोसिस्टम भारत के लिए बुरे दिन की कल्पना कर रहा था। लेकिन कमाल देखिए, प्रधानमंत्री मोदी का कमाल देखिए। अब वो तो कोई बुराई तो सोच नहीं रहे थे, वो कोई बदनीयती तो थी नहीं, बदनीयती तो छोड़ दीजिए, हमेशा पॉजिटिव अच्छी नीयत के साथ लगे रहना, चाहे वो दुश्मन ही क्यों ना हो, दुश्मन देश क्यों ना हो, क्योंकि पता है अवाम कभी बुरी नहीं होती, जनता कभी बुरी नहीं होती। और इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी की नीतियों ने दोस्तों ऐसा कमाल कर दिया कि पूरा पासा ही पलट गया। और आज बड़े ध्यान से सुनिए कि अफगानिस्तान जो भारत की बनाई हुई टीम है, उससे पूरा अफगानिस्तान न केवल झूम रहा है, बल्कि वहां की Taliban सरकार भारत से आर्थिक मदद भी मांग रही है। और वहीं अब पाकिस्तान पे आइए, पाकिस्तान के रिश्ते अफगानिस्तान से दिनों दिन खराब होते जा रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान जिसे अपनी सुरक्षा समझ रहा था, आज उसी से डर लग रहा है। और इसीलिए पाकिस्तान अफगानिस्तान की सीमा पर रहने वाले करीब 17 लाख अफगानिस्तान के शरणार्थियों को तुरंत वापस अफगानिस्तान जाने का आदेश जारी कर दिया गया है। पाकिस्तान के मन में डर समा गया है कि भैया ये जो आतंकी गतिविधियां बढ़ रही हैं ना, वो इन्हीं की वजह से बढ़ रही हैं, जिसे सोना सेना रोक नहीं पा रही है। मतलब जिसे वो भारत के खिलाफ इस्तेमाल करना चाहता था, उसे लग रहा है कि अब ये पाकिस्तान के खिलाफ ही इस्तेमाल हो रहा है, और इसीलिए इन सभी शरणार्थियों को अफगानिस्तान भेज रहा है। एक प्रकार से कहें तो जिन लाखों लोगों को पाकिस्तान ने सपने दिखाए, अब उनके जीवन को खतरे में डाल रहा है, उनके जीवन से मजाक उड़ा रहा है।
और इस पर अफगानिस्तान की सरकार भी गुस्से में है दोस्तों। और पाकिस्तान का ये कदम है, अफगानिस्तान की सरकार ने साफ कर दिया कि ये अच्छा कदम नहीं है, स्वीकार करने योग्य कदम नहीं है। और वहीं संयुक्त राष्ट्र संघ ने पाकिस्तान को मानवाधिकारों के उल्लंघन पर चेतावनी भी दी है। लेकिन पाकिस्तान तो किसी की सुनने को तैयार नहीं है। वो लोगों को जबरदस्ती पकड़कर अफगानिस्तान भेज रहा है। और ये वही सत्रह लाख लोग हैं, बड़े ध्यान से सुनिए, जिन्हें इब्राहिम जादरान ने अपनी ट्रॉफी डेडिकेट की है। ये वही लोग हैं। तो जिस गाजा के बारे में पाकिस्तान कर रहा था ना, उसको उल्टा वही दर्द अपने ही देश में आ गिरा है, और वो भी उसके ही पड़ोसी अफगानिस्तान से, और वो भी भारत के अंदर ही। तो कुल मिलाकर साथियों, अगर आप अफगानिस्तान को देखें तो दशकों से यहां की जमीन पर कब्जे के लिए लड़ाइयां चलती आ रही हैं। और यहां पर कब्जे के लिए तो आप देखिए, अमेरिका हो, रूस हो, चीन हो, पाकिस्तान, सबने खेल खेला है और यहां के लोगों को कठपुतली की तरह नचाने का प्रयास किया है। लेकिन भारत की अगर बात करें तो भारत ने कभी ऐसा कोई काम नहीं किया, भारत ने कभी राज करने की कोशिश नहीं की, लेकिन हमेशा वहां के लोगों से दिलों का नाता जुड़ा रहा। और इसीलिए अफगानिस्तान में सब कुछ बदल जाने के बाद भी, Taliban शासन के आने के बाद भी भारत का कुछ नहीं बिगड़ा। जो पाकिस्तान उछल रहा था ना, उसी के सीने पर सांप लोट रहा है। और आज इसीलिए जब अफगानिस्तान की टीम जीतती है तो भारत को दुख नहीं होता, भारत खुशी मनाता भारत के लोग, बल्कि पाकिस्तान के लोगों को कष्ट पहुंचता है। और अफगानिस्तान के लोगों में भी पाकिस्तान को हराने के बाद जो खुशी व्याप्त होती है ना, जो खुशी दिखाई देती है ना, वो एक बहुत बड़ा संदेश भी देती है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। एक नई तरीके से, एक नए एंगल के साथ मैंने आपके सामने रखने का प्रयास किया है। बहुत बहुत धन्यवाद। आप वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।